नमस्कार साथियों, elan vital Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की फोर्टीन्थ कड़ी में आपका स्वागत है। सेल्फ एक्सप्लोरेशन, आत्मान्वेषण की इस यात्रा ने दिनों का एक शतक पूरा कर लिया। आपके सौहार्दपूर्ण साथ और सक्रिय स्नेही भागीदारी के लिए सादर आभार, सादर वंदन। ईगो एपिसोड के बाद मुझसे एक अहम सवाल किया गया कि कैसे पता चले स्वाभिमान की हद कहाँ खत्म हुई और अहंकार की शुरू। एकदम मन में कौंधा, अरे ऐसी सूक्ष्म सी हदें, सीमाएं तो हमारे जीवन के कितने ही पहलुओं को प्रभावित करती हैं, कितनी ही लकीरें जिन्हें अगर हम स्वीकार पाने में असमर्थ रहते हैं या ब्रीच करते हैं, अतिक्रमण करते हैं, तो केवल दुख ही पाते हैं या हर्ट, गिल्ट, पश्चाताप, अपने पे क्रोध भी आता है। ऐसी कौन सी boundaries हैं जिनका ख्याल रखना ज़रूरी है ताकि हम अपनी ऊर्जा को क्षीण होने, डिप्लीट होने से बचा सकें? क्या वो सीमाएं मर्यादा की होती हैं, शिष्टाचार की? क्या केवल मानवीय रिश्तों में ही है ज़रूरत इन boundaries की? क्या रोका जा सकता है उनका अतिक्रमण और उसके बाद हम पर पड़ने वाला असर, प्रभाव? ता उम्र से ये सवाल मानवता को कचोटता रहा है कि क्या ज़रूरी है boundaries? प्रवीण कुमार अश्क के शब्दों में, ज़मीन को ज़मीन को ए खुदा वो ज़लज़ला दे, निशान तक सरहदों के जो मिटा दे। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की मशहूर कविता द मेंडिंग वॉल में ये प्रश्न शाश्वत विरोधाभास के रूप में बहुत बखूबी से उभरा है कि दीवारों की ज़रूरत है या नहीं। इस कविता में दो लोग जिनके खेत साथ साथ लगते हैं, दोनों की सोच एकदम भिन्न है, पोल्स अपार्ट। एक का विचार है हर साल जो दीवार दोनों फील्ड्स के बीच बनाई जाती है वो गिर जाती है, तो सचमुच नेचर नहीं चाहती कि वो दीवार हो। Something there is that doesn't love a wall that wants it down. जबकि दूसरे का मत है good fences make good neighbours. संपूर्ण विश्व का इतिहास इन्हीं सरहदों के आसपास लिखा गया है, पर आज हमारी चर्चा का विषय निजी स्तर की boundaries हैं, जिनके होने न होने पे निर्भर करता है हमारी ऊर्जा के ग्राफ का स्तर। इसके लिए कोई टेक्स्ट बुक सॉल्यूशन नहीं है। Boundaries इंस्टिंक्टिव स्तर पर ज़रूरत महसूस कर मन में खाके की तरह उभरती हैं, पर कई बार यूं भी देखा है, ये जो मन की सीमा रेखा है, मन तोड़ने लगता है। हर रिश्ता व्यक्तिगत हो या सामाजिक, किन्हीं दायरों में बंधा होता है। सटल पर बहुत असल होता है उन दायरों का वजूद। इस बात में कोई अतिशयोक्ति नहीं कि नैतिक, अनैतिक, मर्यादित, अमर्यादित, स्वीकार्य, अस्वीकार्य के तमाम मापदंड इन्हीं सूक्ष्म और रियल सीमाओं के आसपास ही विचरते हैं। सीमाओं का निजी स्तर पे आकलन करें तो वो हमारे space से संबद्ध है। हमारा अपना निजी space जो हमारी इमोशनल मेंटल हेल्थ के लिए ज़रूरी होता है। खालिद मोइन कहते हैं, मोहब्बत की तो कोई हद कोई सरहद नहीं होती, हमारे दरमियाँ ये फासले कैसे निकल आए। Boundaries व्यक्ति के सेल्फ लव को परिभाषित करती हैं। उदाहरणतः अगर हम अपना ध्यान रखते हैं तो हम फॉलो करते हैं अपनी एक दिनचर्या, शेड्यूल, जो काम, आराम, खान पान, सैर, जिम, गेम्स, टीवी, शयन, ध्यान, पूजन, पठन, लेखन, पारिवारिक गतिविधियों के समय के आसपास निर्भर करता है। जैसे ही उसमें कोई रुकावट आती है या व्यवधान पड़ता है तो हमारा मूड गड़बड़ा जाता है। स्व अनुशासन हमें बिला शको शुभा स्वस्थ जरूर रखता है। आधुनिक ऐप्स या गैजेट्स फोन या घड़ी के माध्यम से वाइब्रेट करके हमें चेताने में मदद करते हैं, पर हाँ, उनकी मानना या अवज्ञा करना हमारी अपने प्रति कमिटमेंट का मापदंड है। यूके की प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक डॉक्टर तारा क्विन के मुताबिक फितरतन हमारे अपने विचार, स्मृतियां और अनुभव होते हैं जिनकी सीमाएं दूसरों के सामने कई बार धूमिल हो जाती हैं। Boundaries are healthy for helping you identify and keep that space. सीमाओं का निर्धारण हमें ऑटोनॉमी, स्वायत्तता प्रदान करता है। हम जो चाहते हैं या नहीं चाहते उस पर नियंत्रण रख सकते हैं। हमारा वर्क प्लेस हमसे प्रोफेशनल दृष्टिकोण की मांग रखता है और हमारा घर अपनत्व और स्नेह की। वर्क प्लेस पे सिर्फ मशीनी होना ज़रूरी नहीं, हम कंपैशन रख सकते हैं, पर वर्क एथिक्स की परिधि को कभी लांघना सही नहीं। जैसे हमारी घरेलू स्थितियां हमारे काम के आड़े नहीं आनी चाहिए, उसी तरह हमारी फैमिली लाइफ में ऑफिस और उसके स्ट्रेस का वहाँ के अनुभवों से प्रभावित हमारे मूड का प्रवेश सही नहीं।
जहां जहां घर और कार्य क्षेत्र की boundaries ब्लर्ड होती हैं, धुंधली होती हैं, तो उसके परिणाम दूरगामी स्तर पर अच्छे नहीं रहते। साथियों, boundaries विलग करने के लिए नहीं, जोड़ने का काम करती हैं। पर ये हमारे निजी दृष्टिकोण पे, हमारे पर्सपेक्टिव पे निर्भर करता है। जैसे वो कहते हैं ना, दाग अच्छे हैं, उसी तरह से boundaries हेल्थी रिलेशनशिप्स की नींव होती हैं, जो हमें किसी भी संबंध में सेफ, सिक्योर और सशक्त महसूस करवाती हैं। इस यात्रा में आगे बढ़ते हुए हम समझ पाते हैं कि boundaries का होना हमारा अधिकार ही नहीं, कर्तव्य भी है कि हम वो चॉइसेस कर सकें जो हमारे लिए श्रेष्ठ हों, सही हों, और हम दूसरों के भी इस अधिकार की कद्र ज़रूर करें। Boundaries मुख्य रूप में शारीरिक, भावनात्मक, इंटेलेक्चुअल और आर्थिक कही गई हैं। अगर मैं ये कहूँ कि boundaries उस रस्सी या रोप के समान है जिस पर नट चलता है, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। अगर बहुत कसी होती है रस्सी तो उस पर नट चल नहीं सकता। रिजिड, कठोर होती हैं boundaries तो हम दूसरों से संबंध रखने में गुरेज करते हैं। अंतरंग रिश्तों में भी डिटैच्ड रहते हैं। अलूफनेस हमारी स्वतः प्रकट होती है। दूसरी ओर अगर वो रस्सी ढीली होती है तो नट के गिरने का खतरा ज़्यादा होता है। लूज boundaries में हमें No कहना मुश्किल लगता है। दूसरों की समस्याओं में हम बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं। अपनी निजी तरीन जानकारियां भी साझा करने लगते हैं। सबसे बड़ी बात, दूसरों को खुश करने के प्रयास में लगे रहते हैं, इस भय के साथ कि कोई हमें रिजेक्ट ना कर दे। दोनों प्रकार की अति खुशी की निरंतरता में बाधक होती है। अगर हम अपनी अपनी सुविधा, स्वतंत्रता, निजता के लिए इतने सेंसिटिव हैं, तो हमें दूसरों की भी ज़िंदगी में इन सब के लिए space देना चाहिए और अपनी चॉइस को थोपना नहीं चाहिए। इफ्तिखार आरिफ का कलाम, जिसे नूरजहां ने बहुत बखूबी गाया है, बड़ा प्रासंगिक है। मैं उससे झूठ भी बोलूं, वो मुझसे सच बोले, मेरे मिजाज के सब मौसमों का साथी हो, मैं उसके हाथ ना आऊं, वो मेरा हो के रहे, मैं गिर पड़ूं तो मेरी पस्तियों का साथी हो। ऐसा करना या सोचना भी साथियों, wouldn't it mean asking for too much?
जब हम boundaries को सेट करने बारे सोचते भी हैं, ऐसा लगता है जैसे दोस्ती के समक्ष दीवार खींच रहे हों। पर जिस तरह हम Healthy Diet लेते हैं या एक्सरसाइज करते हैं, उसी तर्ज पे boundaries रिश्तों की हेल्थ के लिए ज़रूरी हैं। डॉक्टर बेकर के अनुसार boundaries के होते स्ट्रेस हार्मोन्स एड्रेनालिन और कार्टिसोल पैदा ही नहीं होते, जिससे हमारी मेंटल वेलबींग सुरक्षित रहती है। साथियों, एक बात शिद्दत से समझ आई है कि boundaries लॉजिक यानी तर्क, होश या अक्ल के मदरसे से ही उभरती हैं। पर निदा फाजली के शब्दों में होश वालों को खबर क्या, बेखुदी क्या चीज़ है। जो जुनून से जीते हैं वो नहीं रख पाते boundaries. जिनके लिए होशा नालो मस्ती चंगी, उनके लिए तो कोहे गम भी मिले तो जो होश हो। आपा खो के जो आप ही भया, ऐसे विरले खुदा के बंदों के लिए सूफी कवि हजरत शाह नियाज कहते हैं, हिज्र की जो मुसीबतें, हिज्र की जो मुसीबतें अर्ज की उसके रूबरू, नाजो अदा से मुस्कुरा कहने लगा जो हो सो हो। दुनिया के नेको बद से काम हमको नियाज कुछ नहीं, आप से जो गुजर गया उसे किया जो हो सो हो। पर हम सामान्य दुनियावी जन बेखुदी में नहीं जीते, खुद के लिए जागरूक होते हैं, होने भी चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि ये हमारी मूल प्रवृत्ति, बेसिक नेचर पे निर्भर करता है कि हम सीमाओं की ज़रूरत समझते हैं या नहीं, या कब समझते हैं। अति संवेदनशील व्यक्ति को तो कभी यहाँ तक भी लग सकता है कि पलकों की हद तोड़ के, पलकों की हद तोड़ के दामन पे आ गिरा, एक अश्क मेरे सब्र की तौहीन कर गया। क्योंकि ऐसा व्यक्ति अपनी तकलीफ को छिपा कर भी रिश्तों को जिंदा रखना चाहता है। एकदम से नहीं समझ आता ऐसी संवेदनाओं में जीने वाले व्यक्तित्व को boundaries का वजूद, उनकी ज़रूरत या अहमियत। और साथियों, ज़रूरी नहीं कि वो गिर के भी संभल ही जाए, पर exception is not the rule. आम तौर पे हम थोड़ा हर्ट होने के बाद ही सीखते हैं boundaries के अर्थ और वैल्यू।
साथियों, जिंदगी को एक सतत सफ़र के रूप में ही लिया जाए तो अच्छा है, जिसके मुकामों में अच्छे बुरे अनुभव स्वाभाविक हैं। थोड़ी असुविधाएं, तकलीफें भी जिनसे सीखकर आगे बढ़ना होता है, चलते रहना होता है, रुकना नहीं होता। ये ना सोचो इसमें अपनी हार है कि जीत है, उसे अपना लो जो भी जीवन की रीत है। ये जिद छोड़ो, यूं ना तोड़ो, हर पल एक दर्पण है, ये जीवन है। अपने कमेंट्स से ज़रूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद।